Hello friends, welcome to Sadaf crispy cooking zone. Friends, गर्मियों का मौसम आ चुका है और बहुत सारे आम, हर तरह के, हर वैरायटी के आम भी मार्केट में आ गए हैं, जिसमें मैंने कच्चे आम को लिया। उसकी recipe बहुत आपने बनाई भी होगी, कई बार ही आपने खाई भी होगी, पर एक बार मेरी तरह से बनाकर देखिए। इसे आम का जैम भी बोल सकते हैं आप, आम का मुरब्बा भी बोल सकते हैं और इसे आम की खट्टी मीठी मज़ेदार चटनी भी बोल सकते हैं। और इस आम से मैं आपको दो recipe बनाना बताऊंगी। तो let's go start, शुरू करती हूँ। तो मैंने 720 ग्राम ये कच्चे आम हैं, मैं इन्हें 10 दिन के लिए बना रही हूँ क्योंकि अभी आम की शुरुआत है, तो अभी मैं सिर्फ 10 दिन के लिए ऐसे ही बनाऊंगी। जब आम लास्ट में बचेंगे उसके बाद मैं बहुत सारे बनाकर रख लेती हूँ। तो मैंने आम को बहुत अच्छे से छील लिया था, छील कर वॉश कर लिया था। वॉश करके इन्हें छोटे-छोटे शेप में कट कर लीजिए। कट आप बड़ा भी कर सकती हैं, मैं थोड़ा सा मैशी बना रही हूँ इसलिए थोड़ा छोटे शेप में कट कर रही हूँ। आप अगर चाहो कि इसी, इसकी पीसेस नज़र आएँ तो इसे ऐसे ही बड़े-बड़े शेप में भी कट कर सकते हैं। जो गुठलियाँ थी उससे भी सारे जो आम होते हैं निकाल लीजिए। अब मैंने गैस पर एक प्रेशर कुकर रखना है और उसमें ये जो कच्चे हुए आम थे, कच्चे आम, उन्हें मैं ऐड कर दूँगी। साथ ही मैंने बस 2 टेबल स्पून वाटर, गिलास से मैंने 1/3 ग्लास पानी इसमें ऐड किया है क्योंकि इसी पानी से मुझे एक और recipe बनानी है। आप चाहें तो यहाँ पर पानी नहीं भी डाल सकते हैं, विदा-, विदाउट पानी भी ये बहुत अच्छे से हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है। बस थोड़ा सा सॉल्ट 1/3 टी स्पून मैंने ऐड किया और अच्छे से मिक्स कर लिया। मैंने ढक्कन लगा देना है और इन्हें हाई फ्लेम पर 2 प्रेशर आने का वेट करना है। तो सीटी की आवाज़ सुन सकते हैं, 1 एंड 2 हो गई है। मैंने गैस ऑफ कर दिया है। जब तक आम ठंडा हो रहा है तब तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और बगल में एक छोटी सी बेल आइकॉन है उसे प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो जब तक आम हमारा ठंडा हो रहा है तब तक मैंने गैस पर एक पैन रख दिया है, उसमें मैंने 1 ग्लास वाटर ऐड किया है। 200 एम एल ऑफ वाटर का है। फ्रेंड, जितना आम है सेम क्वांटिटी में मैं गुड़ रखती हूँ क्योंकि आम अभी बहुत खट्टे हैं। तो मैंने 720 ग्राम आम था, 20 या 40 ग्राम, तो उसी हिसाब से मैंने 700 ग्राम गुड़ रखे हुए हैं। अब इन्हें ढक देना है और इन्हें अच्छे से डिज़ोल्व होने देना है हाई फ्लेम पर। तो आप देख सकते हैं गुड़ बहुत अच्छे से डिज़ोल्व हो चुके हैं। अब मैं क्या करूँगी, गैस से ये पैन हटा दूँगी, भगोना जो है, और मैं इसी पे दूसरा रख दूँगी।
नेक्स्ट स्टेप ये होता है कि ये जो मैंने गुड़ वाला पानी बॉयल किया था उसे मैं छान लूँगी। स्ट्रेन करना इसलिए ज़रूर है ताकि जो गंदगी होती है गुड़ के अंदर वो हमारी अच्छे से अलग हो जाए। मैं आपको दिखा सकती हूँ कि कितनी गंदगी निकली हुई है। मैं इसे थोड़ा सा जूम करके दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं कुछ चावल के दाने हैं, कुछ काले पीले नीले <laughs> कंकड़ है, गंदगी है, वो सारे हट जाएंगे जो हमारे पेट के लिए बहुत अनहेल्दी होते हैं। अब मैंने आम को चेक कर लेना है। जब तक हाई फ्लेम पर गुड़ बॉयल हो रहा है, पानी वाले गुड़, तब तक मैं आम अलग कर लूँगी और इसका जो वाटर है वो अलग कर लूँगी। सारे आम अच्छे से छान लीजिएगा ताकि इसका जो वाटर होता है वो अच्छे से अलग हो जाए और आम सारे अलग हो जाएं। तो आप ऐसी ही चम्मच से निकालिएगा जो ईज़िली पानी नीचे अच्छे से निकल जाए। तो फ्रेंड्स, ये पल्प निकल कर तैयार हो चुके हैं और ये जो वाटर बचे हुए हैं थोड़े गाढ़े गाढ़े से, इन्हें एक अच्छे से जार में निकाल कर रख लीजिए, स्टोर करके रख सकते हैं। इसकी recipe मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। अभी मैं चलती हूँ आम का मुरब्बा बनाने। तो चलिए मैं गैस की तरफ चलती हूँ। दस मिनट हो चुके हैं इसे बॉयल होते हुए। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी आम, बॉयल किए हुए मैंगो इसमें ऐड कर दूँगी। फ्रेंड्स, आप हमेशा कच्चा आम ही यहाँ पर यूज़ कीजिएगा, पक्का आम मत डाल दीजिएगा। और इन्हें बहुत देर तक चलाना नहीं, बस हल्के हाथों से चलाना है। और इसमें ऐड कर देना है हाफ चम्मच मिर्चा पाउडर और वन थर्ड टी एस पी मैंने ब्लैक सॉल्ट ऐड किया है। और इसे हाई फ्लेम पर पकने दीजिए जब तक हम अपना चटपटा मसाला बनाकर रेडी करते हैं। तो जिसके लिए मैंने अजवाइन और मंगरेला मिलाकर हाफ चम्मच, सौंफ हाफ चम्मच और मेथी दाना दस से बारह दाने, राई मैंने लिया हुआ है one thirty S P and ज़ीरा मैंने हाफ चम्मच लिया हुआ है। काली मिर्च मैंने लिया है चार से पाँच। इन्हें हल्के आंच पर ड्राई रोस्ट करना है। आप फ्रेंड इसे ढक कर कीजिए क्योंकि ये जो राई के दाने होते हैं वो बहुत ज़्यादा छटकते हैं, इधर उधर उड़ते हैं। मैंने आपको दिखाने के लिए बस बताया है कि आप ऐसे कर सकते हो, पर इसे कवर करके ही रोस्ट कीजिए जब भी आप राई का दाना रोस्ट कर रहे हो। मैंने गैस बंद कर देना है और हाई फ्लेम पर ये जो हमारा गुड़ और आम है वो भी बहुत अच्छे से पक रहे हैं। और तब तक इसे मैं ठंडा कर लेती हूँ। जब ये प्रॉपर ठंडा हो जाए तो आप इसे अपने हाथों से हल्का सा मसलेंगे तो ये पाउडर के फॉर्म में आकर तैयार हो जाएंगे। तो बस इन्हें एक ग्राइंडर जार में डालकर घुमा लेना है, बहुत हल्के हाथों से, दरदरा मोट, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है, सिर्फ इतना ही दरदरा से रखना है, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है, हल्का हल्का दरदरा करना है। बस इन मसालों को इसमें ऐड कर देना है। ये वन के जी के लिए मसाले हैं, वन के जी गुड़ एंड वन के जी आम के लिए परफेक्ट मेज़रमेंट है। मैंने थोड़ा ज़्यादा डाल दिया है और इन्हें थोड़ी देर और दो से तीन मिनट बॉयल करना है और फिर इन्हें ढक्कन लगाकर फ्लेम ऑफ़ कर देना है। अब इसे प्रॉपर ठंडे, ठंडा होने देना है। जब ये प्रॉपर ठंडा हो जाएगा तब मैं इन्हें हटाऊँगी। तीन से चार घंटे के बाद ढक्कन हटा लूँगी और आप इसका कलर देख सकते हैं, इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है फ्रेंड्स। पराठे के साथ, रोटी के साथ, दाल चावल के साथ खाइए, मज़ा ही आ जाएगा बहुत ही। और आप ऐसे भी खा सकते हैं, ब्रेड के साथ भी आप इसे खा सकते हैं, पूड़ी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत कम टाइम में बनकर ये तैयार भी होते हैं। एक बार ज़रूर आप मेरी तरह से ये recipe बनाइए और पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपके कमेंट से मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपने पहले से सब्सक्राइब कर लिया है तो उसके लिए तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। और फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपने ये recipe पहले कभी बनाई है या इस तरह से बनाई है। और फ्रेंड्स आपको कैसी recipe चाहिए आप मुझे बताइएगा। और ये सेकंड recipe मेरी, ये जो मैंने आम का जो पानी निकाला हुआ था, इसका, इसकी recipe मैं आपको दूसरे वीडियो बताऊंगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो रही है। अगर
मेरी ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, comment, share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए। तो फिर से मिलती हूँ न्यू recipe के साथ। जब तक के लिए bye bye and thank you for watching.